नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है GK_last_point में। दोस्तों, Ram_mandir के इतिहास में 5 अगस्त 2020 का दिन सुनहरे अक्षरों में दर्ज हो गया है, क्योंकि अयोध्या में 5 अगस्त को Ram_mandir का भूमि पूजन हुआ है और इसकी आधारशिला भी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा रखी गई है। दोस्तों, Ram_mandir topic आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आज हम इस वीडियो में उन सबको कवर करेंगे। दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए आप वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों, यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर अवश्य करें तथा चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारी सभी Latest वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अयोध्या राम मंदिर की ऊंचाई कितनी होगी? दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 161 फीट। दोस्तों, Ram_mandir की ऊंचाई 161 फीट होगी। पहले जो इसकी ऊंचाई होनी थी वह 141 फीट थी, बाद में इसको बढ़ाकर 161 फीट कर दिया। नेक्स्ट, अयोध्या राम मंदिर का निर्माण कौन सी कंपनी करेगी? दोस्तों, इसका सही आंसर है option B L and T. दोस्तों, एल एंड टी कंपनी जो है ये अयोध्या में Ram_mandir का निर्माण करेगी। एल एंड टी कंपनी, इसका पूरा नाम लार्सन एंड टूब्रो है, इसे भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट, अयोध्या राम मंदिर के वास्तुकार यानी कि आर्किटेक्ट कौन है? दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी चंद्रकांत सोमपुरा। दोस्तों, चंद्रकांत सोमपुरा गुजरात के अहमदाबाद से संबंध रखते हैं और दोस्तों ये सोमपुरा फैमिली 200 से ज्यादा मंदिरों का नक्शा बना चुकी है। नेक्स्ट, अयोध्या किस राज्य में स्थित है? दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश। भारत का जो उत्तर प्रदेश राज्य है यहाँ पर पवित्र नगरी अयोध्या स्थित है। नेक्स्ट, श्री राम जन्मभूमि मंदिर का शिलान्यास कब किया गया? दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन ए 5 अगस्त 2020 को। दोस्तों, 5 अगस्त 2020 को श्री राम जन्मभूमि का शिलान्यास किया गया और किसके द्वारा किया गया? प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा। नेक्स्ट।
श्री राम जन्मभूमि का शिलान्यास किसने किया है? दोस्तों, मैंने आपको अभी बताया था, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नरेंद्र मोदी। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा श्री राम जन्मभूमि का शिलान्यास किया गया था। नेक्स्ट, अयोध्या किस नदी के किनारे स्थित है? दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, सरयू नदी। दोस्तों, सरयू नदी हिमालय से निकलकर उत्तरी भारत के गंगा मैदान में बहने वाली नदी है, जो बलिया और छपरा के बीच में गंगा में मिल जाती है। दोस्तों, सरयू नदी उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और बिहार राज्य में बहती है। इसकी कुल लंबाई 350 किलोमीटर लगभग 217 मील है और इसे काली नदी और शारदा नदी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट, 1988 के नक्शे में Ram_mandir की ऊंचाई कितनी रखी गई थी? दोस्तों, मैंने आपको पहले भी बताया था कि पहले Ram_mandir की ऊंचाई 141 फीट रखी गई थी, बाद में इसको बढ़ाकर 161 फीट कर दिया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 141 फीट। नेक्स्ट, अयोध्या राम मंदिर में पिलरों की संख्या कितनी होगी? दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन डी 360। दोस्तों, पहले इसमें पिलरों की संख्या 212 रखी गई थी, लेकिन लंबाई में बढ़ोतरी के बाद इसके पिलरों की संख्या बढ़ाकर 360 कर दी गई है। नेक्स्ट, अयोध्या राम मंदिर में कितनी मंजिलें होंगी? दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 3 मंजिल। दोस्तों, अयोध्या राम मंदिर में कुल मिलाकर 3 मंजिल होंगी। पहले इसमें जो प्रावधान रखा गया था वह 2 मंजिल बनाने का था, बाद में इसे बढ़ाकर 3 कर दिया गया। नेक्स्ट, अयोध्या राम मंदिर बनाने में कितना खर्च आएगा? दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी 300 करोड़। अयोध्या राम मंदिर बनाने में दोस्तों लगभग जो खर्चा आएगा वह है 300 करोड़। दोस्तों, 300 करोड़ की जो है जो वैल्यू है वह थोड़ी कम या ज्यादा हो सकती है। नेक्स्ट, अयोध्या राम मंदिर बनाने में कितने साल लगेंगे? दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी 3.5 साल। दोस्तों, Ram_mandir बनाने में साढ़े तीन साल लगेंगे, यानी कि 3 से साढ़े तीन साल के मध्य Ram_mandir का कार्य पूर्ण हो जाएगा। नेक्स्ट, अयोध्या विवाद कितने एकड़ जमीन पर था?
दोस्तों, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन बी 2.77 एकड़। दोस्तों, जो अयोध्या का विवाद था वह 2.77 एकड़ जमीन पर था। नेक्स्ट, अयोध्या विवाद फैसले में मस्जिद के लिए कितनी एकड़ जमीन दी गई? दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 5 एकड़। अयोध्या विवाद के फैसले में दोस्तों मस्जिद बनाने के लिए सरकारी कोटे से 5 एकड़ जमीन दी गई है। नेक्स्ट दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अयोध्या विवाद का फैसला कितने जजों की बेंच ने सुनाया था? दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 5। दोस्तों, जान लेते हैं वे 5 जज कौन-कौन थे। फर्स्ट है दोस्तों जस्टिस रंजन गोगोई, सीजेआई रंजन गोगोई असम के रहने वाले हैं। दूसरे हैं दोस्तों justice S A Bobde. Third है दोस्तों जस्टिस अशोक भूषण, यूपी के जौनपुर के रहने वाले हैं दोस्तों। चौथे हैं दोस्तों जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ और पांचवें हैं दोस्तों जस्टिस एस अब्दुल नजीर। आप इनको पांचों को याद जरूर रखना है दोस्तों। नेक्स्ट, अयोध्या स्थित मस्जिद का क्या नाम है? दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी बाबरी मस्जिद। नेक्स्ट दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अयोध्या विवाद पर सुप्रीम कोर्ट ने अंतिम फैसला कब सुनाया था? दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी 9 नवंबर 2019 को। दोस्तों, अयोध्या विवाद में सुप्रीम कोर्ट ने अपना जो अंतिम फैसला था, जिससे यह तय हो गया कि इस भूमि पर Ram_mandir बनेगा, मस्जिद नहीं, वह 9 नवंबर 2019 को सुनाया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपको जरूर याद रखना है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, काफी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, अयोध्या का प्राचीन नाम क्या था? दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी फैजाबाद। दोस्तों, फैजाबाद भारत के राज्य उत्तर प्रदेश का एक प्रमुख शहर है जो अयोध्या शहर के साथ मिला हुआ एक नगर निगम है। भगवान श्री राम, राम मनोहर लोहिया, कुंवर नारायण, राम प्रकाश द्विवेदी आदि की यह जन्मभूमि है। इस शहर को अवध के नवाब द्वारा बसाया गया था। यह 6 नवंबर 2018 तक फैजाबाद जिला और फैजाबाद मंडल का मुख्यालय था, जब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी की अध्यक्षता में उत्तर प्रदेश कैबिनेट ने अयोध्या के रूप में फैजाबाद जिले का नाम बदलने की, स्थानांतरित करने की मंजूरी दी थी।
दोस्तों, फैजाबाद राज्य की राजधानी लखनऊ से लगभग 130 किलोमीटर पूर्व में घाघरा नदी, जिसे सरयू के नाम से भी जाना जाता है, इसके तट पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबरी मस्जिद को कब गिराया गया था? दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे। दोस्तों, बाबरी मस्जिद उत्तर प्रदेश के अयोध्या जिले में रामकोट पहाड़ी, जिसे राम का किला कहते हैं, पर स्थित एक मस्जिद थी तथा वहां पर लोगों की एक रैली द्वारा उन्नीस सौ बानवे में इसको विध्वस्त कर दिया गया। मुंबई और दिल्ली सहित कई प्रमुख भारतीय शहरों में इसके फलस्वरूप हुए दंगों में 2000 से अधिक लोग मारे गए थे। नेक्स्ट, बाबरी मस्जिद को किस वर्ष बनाया गया था? दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन ए 1528। दोस्तों, बाबरी मस्जिद को प्रथम मुगल सम्राट बाबर के आदेश पर 1528 ईस्वी में बनाया गया था। दोस्तों, इसका नाम बाबरी मस्जिद रखा गया 1940 के दशक से पहले। मस्जिद को मस्जिद ए जन्म स्थान, जन्म स्थान की मस्जिद कहा जाता था। इस तरह इस स्थान को हिंदू ईश्वर राम की जन्मभूमि के रूप में स्वीकार किया जाता रहा है। दोस्तों, बाबरी मस्जिद उत्तर प्रदेश भारत की बड़ी मस्जिदों में से एक थी। हालांकि आसपास के जिलों में और भी अनेक पुरानी मस्जिदें थी, जिनमें श्री की राजाओं द्वारा बनाई गई हजरत बल मस्जिदें भी शामिल थी, लेकिन विवादित स्थल के महत्व के कारण बाबरी मस्जिद सबसे बड़ी मस्जिद बन गई। नेक्स्ट दोस्तों, आज के टॉपिक का लास्ट और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिस वर्ष बाबरी मस्जिद को गिराया गया उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? दोस्तों, इसका सही आंसर है option B PV Narasimha Rao. दोस्तों, उन्नीस सौ बानवे में जब बाबरी मस्जिद ढहाई गई थी उस समय कांग्रेस का शासन था और देश के तत्कालीन प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव थे। दोस्तों, आज के टॉपिक में बस इतना ही। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर अवश्य करें तथा हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियो की लेटेस्ट जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच सके।